आज मैं मास्क बनाने के लिए बताऊंगा यह देखिए दोपीस कपड़ा लेना है और यह मेजरमेंट इसका देख लिए 6 इंच है और इधर 11 इंच है और सबसे पहले इसको इस तरह फैल्ड कर लेना है और फिर दूसरा फैल्ड इस तरह कर लेना है और इधर सावा एक इंच में निशान लगाना है जी इधर बंध हे कपळा उधर सावा एक इंच में निशान लगाना है यह देखिए इधर बंध कपळा है और जो खुला साопर 시 को इसमें बढ़िया से सेटिंग कर लेना है और फिर जो खुला की तरफ सावा एक इंच में निशान लगाना है और ये निशान इसमें और यहां से गोलाय देना है इस तरह से गोलाए देना और ये निशान और वो निशान दोनों को मिलाना आए लिए हलका से गोलाए देना है दख्ये निशान लग चुका है और उसी निशान में कटिंग कर लेना है ये देख्ये मास्क कटिंग हो चुका है इस तरह से कटिंग होने के बाद दिखेगा बीच में फिर कट कर लेना है और फिर इस तरह से दोनों कपड़ों को मिलाना है और यहां से फिर सिला लगाना है एक पीस में सिला लग चुका है दूसरा पीस में भी सेम उसी तरह सिला लगाना है और इसमें हलका हलका कट लगाना है यह कट बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह कट लगाने से आपका मास्क का फिनिसिंग जो होता है वो बढ़िया होता है और इसको फिर सिधा की तरफ फोल्ड कर लेना है यह देखिए फोल्ड हो चुका है और फिर दोनों को इस तरह से शेटिंग कर लेना है और यहां से फिर सिला लगाना है एक तरफ कर एक साड के सिला लग चुका है अब दूसरा साड में भी सेम उसी तरह सिला लगाना है दूसरा साड में भी सिला लग चुका और इसमें भी हलका हलका कट लगाना है और सिधा की तरफ इसे फोल्ड कर लेना है यह देखिए फोल्ड हो चुका है लास्टिक लेना है और इसका मेजरमेंट देखिए 6 इंची है और फिर यहां फिर इसको अटेज कर लेना है इसको सबसे पहले सेट कर लेना और यहां से सिला लगाना है यह लास्टिक बहुत आसानी से बन जाता है उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले लास्टिक के सामने हलका जड़ देना है ताके सिलाए लास्टिक निकले नहीं सिला मजबूत हो यह देखिए मास्क बनके रेडी हो चुका है इस तरह से आप मास्क बना सकते हैं